गुड इवनिंग साथियों, जैसा कि आपको पता है कि मैं जितेंद्र कुमार RACEVA SEMESTER में आप सबों का हार्दिक अभिनंदन है। आज मैं जो टॉपिक, नए टॉपिक के साथ आया हूं, नए लेसन का जो टॉपिक होगा वो आपको दिखाई दे रहा होगा, ड्राई सेल। तो ड्राई सेल यानी शुष्क, अ, <clears throat> जो सेल होते हैं उसके बारे में आज आपको पढ़ना होगा। न्यू टॉपिक है, आपके लिए है, ठीक है। तो चलते हैं, सबसे पहले ड्राई सेल के बारे में जानते हैं कि ड्राई सेल क्या होता है, यानी शुष्क सेल क्या होता है। ड्राई शुष्क सेल जो होता है इसका उपयोग हम रेडियो, टॉर्च, इन सबों में ड्राई सेल का उपयोग हम लोग करते हैं। और इसकी जो आवरण जो होती है, यानी बाहरी आवरण जो होता है वो जिंक का बना होता है। तो चलते हैं दोस्तों, ड्राई सेल का एक फिगर ड्रॉ करते हैं और ड्राई सेल के बारे में जानते हैं कि इसमें क्या-क्या चीजें मिली होती हैं और किस प्रकार यह <clears throat> कन्वर्ट करता है, ये एनर्जी को कन्वर्ट करता है। तो चलते हैं दोस्तों ड्राई सेल पे। तो यहाँ पर ड्राई सेल आपको देखना है, ड्राई सेल के बारे में एक मैं फिगर ड्रॉ कर रहा हूं दोस्तों, आप फिगर देखेंगे कि ड्राई सेल पे क्या है। ये इस तरह से फिगर बना हुआ है ड्राई सेल का, ठीक है दोस्तों। अब देखना है कि किस तरह से इसको हम बनाते हैं, इसी प्रकार आपको बनाना होगा। ड्राई सेल लिखना है किसे। अब इसमें <clears throat> ये एक जिंक का रॉड है, जिंक का क्या है, ये रॉड बना हुआ है। अब जिंक का रॉड आपने बना दिया। उसके बाद एक बॉक्स फिर बनाएंगे आप। यह बॉक्स आपका बनकर तैयार हो गया है दोस्तों। इसके ऊपर एक कैप लगाना होगा, वो कैप आप लगाएं। इस तरह से कैप बना हुआ है। अब इसके बारे में आपको पढ़ना है कि क्या-क्या चीजें इसमें होती हैं, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों ड्राई सेल पे।
ड्राई सेल पे आप लोग चलना है। अब यह जिंक का एक रॉड है, ठीक है, इस तरह से बना हुआ है। अब उसके बाद अमोनियम क्लोराइड का जो सॉल्यूशन है इसके अंदर फिट होता है। अमोनियम क्लोराइड का सॉल्यूशन, पूरा नाम इस पे नोट करना होगा आपको। ये आपका तैयार हो रहा है ड्राई सेल, ठीक है। इसका नाम लिखते हैं कि किसको क्या कहते हैं, वो नाम आपको लिखना होगा। मेटल का कैप, यानी यह जो चीज दिया गया है आपका मेटल का कैप होता है, मेटल कैप। यह आपका है जिंक रॉड। ये जो सॉल्यूशन जो आपका बना हुआ है वह आपका है अमोनियम क्लोराइड। अब उसके बाद आपने देख लिया ये सब चीजें दिखा हुआ है, और MnO2 का भी सॉल्यूशन इसमें तैयार होता है। जिंक क्लोराइड और अमोनियम क्लोराइड का जो वेस्ट होते हैं, जिंक क्लोराइड और अमोनियम क्लोराइड का जो पेस्ट होगा, ये जो आपका है जिंक क्लोराइड और अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का ये पेस्ट होता है इस में। और उसके बाद यह जो है यहाँ जो भरा होगा वो आपका मैग्नीज ऑक्साइड एंड कार्बन होते हैं, मैग्नीज ऑक्साइड एंड कार्बन, ये आपका फिगर ड्रा हो गया। अब साथियों जानना है कि यह फिगर आपने देख लिया कि किस प्रकार के ड्राई सेल का निर्माण होता है। तो चलते हैं दोस्तों कि शुष्क सेल, आप देखोगे कि शुष्क सेल जो होता है इसका उपयोग हम रेडियो और टॉर्च में करते हैं। शुष्क सेल का उपयोग रेडियो और टॉर्च में किया जाता है। इसके बाद इसमें जो जिंक का धातु जो बना होता है, इसकी जो आवरण होती है, बाहरी आवरण जिंक की धातु की बनी होती है, यानी ये बाहर का जो है ये जिंक का बना होता है, जिंक की धातु की बनी होती है, ठीक है। जिंक प्लेट होता है, जिंक प्लेट लिख सकते हो, जिंक प्लेट की बनी होती है, ठीक है। इनका बाहरी आवरण जिंक प्लेट की बनी होती है। उसके बाद उस इसमें जेडन जो होता है एनोड का कार्य करता है, यानी जिंक का रॉड जो है वह एनोड का कार्य करता है, ठीक है। जिंक का रॉड एनोड का कार्य करता है और इसके मध्य में जो ग्रेफाइट की छड़ होती है, इसके मध्य में जो ग्रेफाइट की छड़ होती है, जिंक रॉड, यहाँ पर ये ग्रेफाइट का छड़ है, ये ये ग्रेफाइट का रॉड है, ग्रेफाइट लिखिए यहाँ पर, ग्रेफाइट, ग्रेफाइट रॉड होता है, ठीक है। यानी इसके अंदर, ये अंदर जो एनोड का काम क्या करता है, एनोड का काम करता है जिंक का रॉड, और कैथोड का काम जो करता है, कैथोड का काम करता है ग्रेफाइट, ग्रेफाइट, ठीक है। ध्यान देना है दोस्तों कि यहां पर फिगर आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि यह जो शुष्क सेल, ड्राई सेल जो है, रेडियो या टॉर्च में काम उपयोग में लाया जाता है। इसके बाहरी आवरण जिंक का बना होता है, या बाहरी आवरण जो होता है वह जिंक का बना होता है। जिंक धातु जो होता है वह एनोड का काम करता है, और इसके मध्य में ग्रेफाइट का रॉड लगे होते हैं। इसके मध्य में क्या लगे होते हैं? ग्रेफाइट का रॉड लगे होते हैं, जो कि, जो कि कैथोड का काम करने, करता है, ठीक है। अब इसके अंदर, इसके अंदर अमोनियम क्लोराइड का विलयन भरा होता है, यानी इसके अंदर अमोनियम, ये जो सॉल्यूशन देख रहे हो आप, यह सॉल्यूशन जो है, यह सॉल्यूशन आपका अमोनियम क्लोराइड का होता है, ठीक है। यानी यह सॉल्यूशन अमोनियम क्लोराइड से पूरा फिलअप होते हैं, या अमोनियम क्लोराइड से इसमें भरा होता है। ये आपने देख लिया, फिगर में आपने यहां पर कंप्लीट किया। ओके दोस्तों, तो चलते हैं फिर अपने टॉपिक पे। टॉपिक आपका ये दिया गया है जिसमें बताया गया कि इसमें जिंक का रॉड होता है जो कि एनोड का कार्य करता है, और कैथोड का कार्य जो होता है ग्रेफाइट करता है, और ये जो मध्य में होते हैं और इसके अंदर जो विलयन तैयार होते हैं वह विलयन अमोनियम क्लोराइड का पेस्ट के रूप में भरा होता है, ठीक है, जो कि विद्युत अपघट का कार्य करता है। यानी यह अमोनियम क्लोराइड जो है यह विद्युत अपघट मतलब इलेक्ट्रोलाइट का काम करता है, विद्युत अपघट का, विद्युत अपघट, अपघट का कार्य करता है। कौन करता है? ये अमोनियम क्लोराइड, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड जो है यह विद्युत अपघट का काम करता है। अब जानना है कि इस सेल का प्रयोग करते समय एनोड पर जो होता है, एनोड पे अर्थात जिंक, एनोड का मतलब क्या होता है? जिंक, जिस पर जो कि जिंक छड़ से जिंक आयन निकलकर अमोनियम के विलयन में घुल जाते हैं। यानी यह जो है जेडन जो है, जेडन, ठीक है, जेडन से क्या हुआ, ये अमोन यहां पर ये घुलकर किसमें घुलता है, ये अमोनियम क्लोराइड में आके घुलने लगता है, जिसके कारण, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है कि जिंक धातु का संक्षारण होने लगता है। इसी को, इसी से क्या होता है, सेल खराब होने लगती है, यानी जो सेल होता है वह खराब होने लगता है। पुनः एक बार देखेंगे ड्राई सेल के बारे में। ड्राई सेल के बारे में आप देखेंगे कि क्या होता है कि ड्राई सेल जो होता है यह मेटल का कैप ऊपर लगा हुआ है, इसमें दो तरह के रॉड होते हैं। एक रॉड जो होता है जिंक का रॉड होता है जो कि एनोड पे कार्य करता है, दूसरा ग्रेफाइट होते हैं जो मिडिल यानी बीच में होते हैं। इसके अंदर जो गैप है उसमें आपका अमोनियम क्लोराइड का सॉल्यूशन भरा होता है, अमोनियम क्लोराइड का सॉल्यूशन भरा होता है। अब इस अमोनियम क्लोराइड के सॉल्यूशन जो है वह विद्युत अपघट का कार्य कर, करता है और जिंक का रॉड जो है वह एनोड का काम करता है और कैथोड पर क्या करता है, ग्रेफाइट का काम होता है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं और इन ड्राई सेल का बाहरी आवरण जो है वह किसका बनता है, जिंक प्लेट का बना होता है, जिंक प्लेट का बना होता है। अब क्या होता है कि जिंक जो है यानी जेडन जो है, या जेडन जो है जब सेल का हम प्रयोग करते हैं यानी टॉर्च को ऑन करेंगे यानी सेल का जब यूज करते हैं तो जिंक जो होता है एनोड पर यानी जिंक से जिंक का जो आयन है जेडन प्लस टू वह क्या होता है, अमोनियम क्लोराइड में जाके घुल जाते हैं। यानी यह जिंक जो होता है, जिंक का जो आयन अमोनियम क्लोराइड में जाके घुलने लगता है, जिससे इसके अंदर क्या होता है, एक छिद्र होना शुरू होता है। ठीक है, इसके अंदर क्या होता है, धातु का संक्षारण होने लगता है, यानी इसके अंदर छिद्र होना शुरू होता है, धातु का संक्षारण होने लगता है, यानी धातु खराब होने लगता है, जिससे सेल खराब हो जाती है और उसी को कहते हैं कि बैटरी आपकी काम नहीं कर रही है, यानी सेल आपका यूजलेस हो गया है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद अब जो दूसरा जो टॉपिक है आपका गैल्वेनिक सेल क्या होता है, galvanic cell, galvanic cell, galvanic cell या गैल्वेनिक सेल क्या होता है, इसका भी फिगर देखेंगे कि गैल्वेनिक सेल में क्या होता है, गैल्वेनिक सेल किस तरह से काम करता है। तो सबसे पहले हम इसका फिगर ड्रॉ करेंगे, एक गैल्वेनिक सेल के लिए फिगर ड्रॉ करेंगे। दोस्तों इसमें दो बीकर लेंगे, दोनों बीकर को एक साल्ट ब्रिज के माध्यम से क्या करेंगे, ऐड करेंगे। अब यहां पर ये बेस बना हुआ है या बेस आपका बना हुआ है। अब दोनों बीकर में, दोनों बीकर में क्या करेंगे, अलग-अलग तरह के, अ, रॉड लेंगे और अलग-अलग तरह के सॉल्यूशन लेंगे। अब उसमें देखते हैं कि क्या होता है, किस प्रकार से हम लोग इस पे करते हैं। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं, ये आपका, अ, सॉल्ट ब्रिज का मैं फिगर बना दिया, जो दोनों, अ, दोनों सेल को क्या किया यहाँ पर, आ, दोनों को आपस में जोड़ने का काम करता है। ये आपका साल्ट ब्रिज तैयार हो रहा है, ठीक है, ये साल्ट ब्रिज हो गया। अब यहाँ पर आपका एक रॉड लगा हुआ है, वो रॉड देखेंगे, ये रॉड यहाँ पर लगा हुआ है और जिसको कनेक्ट करना है वायर से दोनों में, यानी यहाँ पर आपने जिंक का एक रॉड रखा और यहाँ पर आपने क्या रखा, कॉपर का रॉड रखा आपने, ये कॉपर का आपने रॉड रखा है। अब इसको आप क्या करना है, कनेक्ट करना है। इसको क्या करना है, आपको कनेक्ट कर देना है। कनेक्ट करिए, कनेक्ट करना है, ठीक है, कनेक्ट करिए। और यहाँ पर एक बल्ब भी लगा सकते हो यहाँ पर, इस तरह से आपने इसको कनेक्ट कर दिया, ये बल्ब आपका हो गया। अब देखना है कि दोस्तों इसमें सॉल्यूशन क्या रखना है। ये आपका जिंक का रॉड है, ये देख लो, इसमें सॉल्यूशन जो होगा, ये जिंक का रॉड है, जेडन लिखेंगे तो यहाँ पर जिंक सल्फेट का सॉल्यूशन इसमें रखेंगे। अब यहाँ पर ये कॉपर रॉड है तो यहाँ पर कॉपर का सॉल्यूशन इसमें डालेंगे आप, ठीक है। ये कॉपर का solution C U S O four solution हो गया। ये आपका साल्ट ब्रिज है। इस साल्ट ब्रिज में जो सॉल्यूशन बना हुआ है वह सॉल्यूशन, वह सॉल्यूशन, वह सॉल्यूशन देखिए, वह सॉल्यूशन क्या है आपका, वह सॉल्यूशन आपका जो है, जो इसमें बना हुआ है साल्ट ब्रिज में सॉल्यूशन जो तैयार है, वह सॉल्यूशन आपका जो है वह है पोटासियम नाइट्रेट या पोटासियम सल्फेट या अमोनियम नाइट्रेट का। पोटासियम नाइट्रेट यानी ये साल्ट ब्रिज है आपका, साल्ट ब्रिज, जिसमें के एन ओ थ्री या के टू एस ओ फोर या अमोनियम नाइट्रेट या लिख सकते हो यहाँ पर, इनका ये इसमें सॉल्यूशन तैयार है, मिला हुआ है, ठीक है। अब जानते हैं, यहाँ पर आपने इतना चीज देख लिया, जिंक सॉल्यूशन यहाँ देख लिया, ये सॉल्यूशन आपका है और यहाँ पर ये क्लियर। अब देखना है बच्चों, क्लियर हो गया। अब ये देखना, ये काम जो करेगा ये एनोड पर काम कर रहा है और यह आपका कैथोड पे काम कर रहा है।
ठीक, कैथोड पे काम कर रहा है। एनोड जो है एनोड पे काम कर रहा है और किस पर काम कर रहा है, कैथोड पे काम कर रहा है, ठीक है। अब यानी इस पे लिख समझना है आपको, इसमें समझना है, कैसे समझना है वो देखना है। यानी यह गैल्वेनिक सेल है, गैल्वेनिक सेल, गैल्वेनिक सेल में हमने दो तरह के बीकर लिया, दो बीकर लिया, जिस बीकर में एक बीकर, बीकर नंबर ए और beaker number B, beaker number A में जिंक सल्फेट का विलयन लिया जिसमें जिंक रॉड रखा, और बीकर नंबर बी में कॉपर सल्फेट का विलयन लिया जिसमें कॉपर रॉड रखा। इन दोनों सॉल्यूशन को एक साथ जोड़ने के लिए साल्ट ब्रिज का उपयोग किया। साल्ट ब्रिज के रूप में इसमें सॉल्यूशन पोटासियम नाइट्रेट या पोटासियम सल्फेट का सॉल्यूशन डाला गया, जो कि जिंक जो है वो एनोड का कार्य कर रहा है और कैथोड जो है वो कॉपर जो है वो कैथोड का कार्य कर रहा है। अब चलते हैं दोस्तों इसके बारे में एक्सप्लेनेशन। या आपने फिगर देख लिया यहां पर, तो इस प्रकार के फिगर में यानी कॉपर यानी जो बता है कि जब जिंक इलेक्ट्रोड पर ऑक्सीकरण की क्रिया होती है तो एनोड की तरह व्यवहार करता है, यानी जिंक पर, जिंक पर जो होगा वह जिंक जो है, अर्थात मैं यहां पर लिख दूं आपको, इसी जगह लिख दूं कि जिंक जो है, जिंक जो है क्या किया, जिंक ऑक्सीडेशन का काम कर रहा है जो कि एनोड पर होगा, यानी जिंक जो है या जिंक आयन यानी दो इलेक्ट्रॉन यहाँ किया जो कि क्या काम कर रहा है यहां पर। अब ये कॉपर, कॉपर जो है <coughs> कॉपर दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया यहां पर तो सी यू बनाया, ठीक है, सी यू प्लस टू क्या तैयार होगा यहां पर, सी यू यहां पर लिखा गया है। अब यह एनोड पे काम कर रहा है, अब यह क्या, ये काम किया एनोड पर, ये एनोड पर जो कि ऑक्सीडेशन होगा, ऑक्सीडेशन, और यह काम किया कैथोड पर जो कि रिडक्शन का होगा, जो कि क्या कहलाएगा, रिडक्शन। अब अगर इन सब, इन दोनों को, इन दोनों को रिएक्शन को अगर हम मिलाते हैं, आपस में जोड़ देते हैं, यानी दो इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन कट हो जाएगा, यानी जिंक और कॉपर को अगर मिलाते हैं यानी जिंक आयरन बनेगा, जो जो बचा है उसको लिख देना है, तो जिंक प्लस क्या बच रहा है इसमें? सी यू टू प्लस, इधर क्या बचा? Z N two plus plus copper, ये आपका हो रहा है, ठीक है। Z N C U plus two Z N आपका तैयार हो गया। अर्थात, अर्थात आप लिख सकते हो कि जिंक को जब कॉपर सल्फेट साथ, यानी जिंक को, जिंक को जब कॉपर सल्फेट के विलयन में डालते हैं, यानी यह जो है क्या बना देगा? जिंक सल्फेट होगा और कॉपर को बाहर निकालेगा। यही रिएक्शन है। इसी रिएक्शन को गैल्वेनिक सेल कहते हैं। आप इस गैल्वेनिक सेल में, गैल्वेनिक सेल ये हो जाएगा आपका, आपने देख लिया। पुनः आप देखेंगे कि गैल्वेनिक सेल जो है इसमें दो तरह के बीकर लिया जाता है, जिस दोनों बीकर में अलग-अलग तरह के सॉल्यूशन बनाए र-, दिए जाते हैं। जिंक यानी बीकर, एक बीकर यानी जिसका नाम ए है, ए बीकर में जिंक का रॉड डालते हैं जिसमें जिंक सल्फेट रखते हैं कि जिंक सल्फेट में जिंक का रॉड डुबोते हैं और बीकर नंबर बी में कॉपर रॉड को डुबोते हैं। इन दोनों बीकरों में साल्ट ब्रिज के द्वारा दोनों को क्या करते हैं, आपस में ऐड करते हैं और साल्ट ब्रिज के रूप में पोटासियम नाइट्रेट और पोटासियम सल्फेट का सॉल्यूशन होता है। इन दोनों रॉड को एक वायर के द्वारा माध्यम से इन्हें कनेक्ट कर दी जाती है। अब अभिक्रिया जब प्रारंभ होता है तो इस अभिक्रिया में बताया गया कि एनोड जो है, जिंक रॉड जो है वो एनोड पर कार्य करती है और कॉपर रॉड जो है वह कैथोड पे कार्य करती है, ठीक है। इस तरह से जिंक जो है वह एनोड पर ऑक्सीडेशन का कार्य होगा और कॉपर जो है वो कैथोड का कार्य होगा, जिसे रिडक्शन कहते हैं। इन रिएक्शन को कंप्लीट करने के लिए जब हम जिंक की रिएक्शन जब हम कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन के साथ करते हैं तो जिंक सल्फेट और कॉपर विमुक्त होता है। इट इज द, यही आपका गैल्वेनिक सेल होता है, ठीक है। अब गैल्वेनिक सेल आपने देख लिया, इसको आप क्लियर कर लीजिए। उसके बाद हम लोग नए टॉपिक पे चलते हैं। नए टॉपिक जो आपका होगा वो देखते हैं क्या होता है, वह आपके लिए क्या होगा। वो नया टॉपिक जो आपका होगा वो देखते हैं। उसमें आपको देखना होगा कि इस गैल्वेनिक श्रेणी यानी गैल्वेनिक सीरीज, गैल्वेनिक श्रेणी क्या होता है। गैल्वेनिक श्रेणी, गैल्वेनिक सीरीज जिसे कहते हैं, इसे गैल्वेनिक श्रेणी के नाम से जानते हैं हिंदी में, इंग्लिश वर्ड गैल्वेनिक सीरीज होता है, ठीक है। यानी धातु या मिश्र धातुओं की उनकी सक्रियता के घटते क्रम में, अथवा मानक आयनन विभव के बढ़ते क्रम में रखने पर जो श्रेणी प्राप्त होती है उसे गैल्वेनिक श्रेणी कहते हैं। यानी धातु तथा मिश्र धातु की उनकी सक्रियता के, धातु तथा, धातु तथा मिश्र धातु की, धातु तथा मिश्र धातु की, ठीक है, धातु तथा मिश्र धातु की उनकी सक्रियता के घटते क्रम में, ठीक है, धातु तथा मिश्र धातु की उनकी सक्रियता के घटते क्रम में अथवा, अथवा मानक विभव, मानव मानक अपचयन विभव के बढ़ते क्रम को, मानक अपचयन विभव, अपचयन विभव के बढ़ते क्रम को, बढ़ते क्रम को क्या कहते हैं? गैल्वेनिक सीरीज, गैल्वेनिक सीरीज कहते हैं, ठीक है, गैल्वेनिक सीरीज कहते हैं। आपने देख लिया गैल्वेनिक सीरीज के बारे में। यानी धातु हो या मिश्र धातु, अगर उनकी सक्रियता घटते क्रम में रहे या उनका मानक अपचयन विभव के बढ़ते क्रम रहे तो इन स्थिति को ही कहा गया है गैल्वेनिक सीरीज कहा गया है, गैल्वेनिक श्रेणी कहा गया है, ठीक है। अब उसके बाद नया जो आपकी टॉपिक होगी वो नया टॉपिक आप देखो कि गैल्वेनिक सीरीज के बाद टॉपिक कौन सा होगा, वह आपके लिए है, यानी आप संक्षारण से बचाव कैसे कर सकते हो, प्रिवेंशन ऑफ द कोरोजन, संक्षारण से बचाव लिखते हैं, संक्षारण से बचाव कैसे करते हैं, यानी आपको प्रिकॉशंस लिखना होगा, prevention of corrosion, prevention of corrosion, ये यानी बचाव करना है, संक्षारण को कैसे हम बचा सकते हैं, किस माध्यम से उसको हम बचाने का काम कर सकते हैं, वह कैसे बचेगा, उसकी पॉइंट आप देखेंगे, पॉइंट नंबर किस किस आधार पर बच सकता है, संक्षारण को कैसे बचा सकते हैं, वो आपको जानना होगा, ठीक है। यानी सबसे पहला है कि उसका डिजाइन बाय होगा, प्रॉपर डिजाइन होना चाहिए, यानी उसके डिजाइन पर काम करना होगा, proper, proper design, proper design होना चाहिए, प्रॉपर डिजाइन एक्सप्लेन देखिए आप इसका, आपने देखा कि प्रॉपर डिजाइन आपने देखा। उसके बाद आप देखते हैं कि यूजिंग प्योर मेटल, वो यूजिंग जो होगा प्योर मेटल होना चाहिए। थर्ड पॉइंट जो आपका होगा, यानी पहला देखा आपने प्रॉपर डिजाइन होना चाहिए उसके लिए, दूसरा है कि यूजिंग प्योर मेटल होना चाहिए, यानी वह प्योर मेटल का होना चाहिए, तभी हम जाके उसको हम प्रिवेंशन कर सकते हैं, कोरोजन से हम लोग बच सकते हैं। उसके बाद आप उसके बाद using alloy, using alloy, using alloy, next आप देखेंगे कि यूजिंग एलॉय के बाद क्या हो सकता है कि यूजिंग द लिवरी <coughs> प्रॉपर मीडियम होना चाहिए, ठीक है, proper medium, using proper medium. आप ध्यान दीजिए, मान लें कि मैंने प्रिवेंशन ऑफ द कोरोजन, हमको बचना है संक्षारण से, संक्षारण से बचने के लिए हमें प्रॉपर डिजाइन चाहिए, मतलब ऐसा डिजाइन हो, ऐसा डिजाइन हो उस चीज का, चाहे वो खिड़की हो या दरवाजे हो या जिस तरह से वो ढांचा तैयार हो, जिस पर वो पानी या नमी की मात्राएँ न टिके, तभी हम जाके संक्षारण से बच सकते हैं, यानी उसकी डिजाइन भी इसके लिए महत्वपूर्ण है। दूसरा है कि यूजिंग द प्योर मेटल, यानी जो चीज बना हुआ है, जो सामान आपका बना हुआ है, वह आपका मैट क्या होना चाहिए, प्योर होना चाहिए, मेटल उसमें प्योर होना चाहिए, जिससे हम कोरोजन से बच सकते हैं। उसके बाद है यूजिंग एलॉय, मिश्र धातु का भी यूज किया जा सकता है। मिश्र धातु का मतलब हुआ कि उसमें आयरन के लिए क्रोमियम सबसे उपयुक्त मिश्र धातु है। आयरन के लिए क्रोमियम, जो आयरन होता है, आयरन के लिए क्रोमियम जो है, क्रोमियम सबसे अच्छा क्या है, मिश्र धातु है। ये आपका मिश्र धातु यानी एलॉय है, ठीक है। यानी आयरन में जब हम क्रोमियम अगर मिला दिए तो उनका संक्षारण कम होने लगता है, अर्थात आपको एलॉय का भी यूज करना होगा। उसके बाद है using the proper medium. Medium मतलब हुआ कि यहाँ पर उसके प्रयोग के लिए माध्यम का प्रयोग करना, उचित माध्यम का प्रयोग करना होगा। संक्षारण नमी या जल के संपर्क में अधिक तीव्र गति से होता है, ठीक है, क्योंकि नम वायु में ऑक्सीजन रहती है, अतः धातुओं के संक्षारण से बचने के लिए नम वायु या जल में घुली हुई ऑक्सीजन को निकालने पर संक्षारण को रोका जा सकता है। समझ रहे बात ना? यानी यूजिंग प्रॉपर मीडियम का भी जरूरत होता है कि वायु यानी नम वायु में, जल में, यानी किसी यानी लोहे के समान में या संक्षारण अधिक से अधिक होता है, तो उनके बीच में मीडियम भी होना चाहिए जिसके अंदर वायु प्रवेश जो करे, तो जिससे उस धातु खराब ना हो, तो हम इससे बच सकते हैं। तो पहला आपने अगर क्वेश्चन रहेगा कि right prevention of the corrosions, आप लिखेंगे proper design, using pure metal, using alloys, using proper medium ना। एग्जाम्पल आपने बता ही दिया कि आयरन का सबसे अच्छा एलॉयज होता है क्रोमियम होता है। आयरन का सबसे अच्छा एलॉय क्या होता है? क्रोमियम होता है। ठीक है दोस्तों, तो यह आपके लिए है। उसके बाद आपको चलना है मेटल कोटिंग क्या होता है। मेटल का कोटिंग क्या होता है? विद्युत लेपन या धातु लेपन, मेटल कोटिंग, मेटल कोटिंग, ठीक है, यानी धातु लेपन, धातु लेपन क्या होता है यह जानना है। आप देखते हो धातु लेपन क्या होता है ये जानना है। यानी लेपन जो होता है धातुओं को संक्षारण से बचाने के लिए उत्तम विधि होता है। ठीक है, यानी धा लेपन जो होता है, लेपन का मतलब कोटिंग होता है, धातुओं को संक्षारण से बचाने के लिए, यानी धातुओं को खराब होने के बचाने के लिए सबसे अच्छा उपाय होता है। जैसे सिंपल सा एग्जाम्पल होता है कि साइकिल का जो रिम होता है, रिम में क्रोमियम का लेप लगा होता है। साइकिल का जो रिम होता है, रिंग जो होती है, आगे की जो चक्का होती है, उस जो बनी जो होती है चमकता हुआ, उसमें क्रोमियम का लेप लगा होता है। साइकिल का जो हैंडल होता है, मोटरसाइकिल के हैंडल होते हैं, इन सबों में उसका कोटिंग होता है, मेटल का कोटिंग होता है, क्रोमियम का होता है, जिसके कारण अगर वो पानी में रहता है, अगर पानी भी लग जाए तो वो जल्द से जल्द खराब नहीं होता है। ठीक है, इसी प्रकार हम लोग घरों में भी प्रिवेंशन कर सकते हैं। घरों के दरवाजे, खिड़कियां जो होती हैं, समय समय पर उसे पेंट करते हैं, जिसके कारण उसके ऊपर किसी प्रकार का जंग वगैरह न लगे और वह संक्षारण होने से बच जाता है। तो तो आपने समझ लिया कि मेटल का लेप लेपन आपने समझ लिया कि जैसे ऑर्नामेंट्स होते हैं, जो आभूषण जो होते हैं, आभूषण पे भी लेपन किया जाता है, सोने की पानी चढ़ाया जाता है, चांदी का पानी चढ़ाया जाता है, जिससे वो देखने में सोने की तरह होता है, बट वह अंदर का जो मेटल जो होता है वो सोना नहीं होता है, लेकिन वह सोने से कम नहीं होता है। क्यों? उस पर मेटल का कोटिंग किया जाता है। अगर हम कॉपर पे इसका मेटल का लगा देंगे, कॉपर पे अगर हम ये एजी, एजी का मतलब क्या होता है, सिल्वर होता है, सिल्वर का कोटिंग करा दिया तो चांदी के जैसा देखने लग जाएगा। अगर हम आयरन पे अगर एयू का कोटिंग करा दिया तो वह सोने का हो जाएगा। एयू मतलब गोल्ड होता है। इनका लेपन कराना ही धातु लेपन कहलाता, अर्थात मेटल कोटिंग कहलाता है। ठीक है दोस्तों, अब उसके बाद लेपन करने की विधियां जो होती हैं कई विधियों के द्वारा होता है। ठीक है, तो लेपन आज का ये लास्ट टॉपिक था। अब इनके पार्ट थ्री जो होगा वो पार्ट थ्री आपको नेक्स्ट कराया जाएगा। और नए इन वीडियो को लाइक जरूर करें और उसके बाद आपके सुपर संडे में फिर से मैराथन क्लास आपको दी जाएंगी। तो बच्चों उस क्लास को मिस ना करें और आप लोग प्रत्येक दिन अपने शेड्यूल में आएं। ठीक है, और सेमेस्टर की जो है उसके बाद फिर मैं आपके साथ आऊंगा क्वेश्चंस लेकर, न्यू क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट्स होंगे और छोटे-छोटे क्वेश्चन पे ध्यान देना है जिससे आपके नंबर गेन्स करेंगे। तो इसी के साथ आपका मेटल कोटिंग के साथ आज की क्लास समाप्त होती है। ठीक है, thank you students and thank you RACEVA semester.